Hello friends, welcome back to my channel. So friends, this is our first class of computer fundamental. आज इस वीडियो में हम computer fundamental के बारे में Introduction जानने वाले हैं, Introduction of computer. सो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो सब फर्स्ट हमारा टॉपिक है computer full form. What is full form of computer? Computer का full form क्या होता है? तो यहाँ पे देख सकते हैं, ये है computer का full form. C is equal to commonly, O is equal to operating, M is equal to machine, P is equal to particular, U is equal to use for, T is equal to technical या technology, is equal to education and R is equal to research. तो इसको कंबाइंड रूप में क्या कहेंगे? Common operating machine particular use technical educational researches. तो ये इसका हो जाएगा computer का full form. And then what is computer? Computer क्या होता है? तो computer is a electronic device which can store data, manipulates them, giving input according to the instruction feed into by the user. ठीक है, तो computer हमारा एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होता है और ये बहुत सारे डाटा को स्टोर करके रखता है। ठीक है, और इसके जिस, जिस प्रकार यूज़र के द्वारा इसे इंस्ट्रक्शन जैसा इंस्ट्रक्शन दिया जाता है वो उसका उसका आउटपुट प्रदान करता है। ठीक है, it is not a calculating device but it is store large amount of data and take logical decision. यह केवल एक कैलकुलेटिंग डिवाइस नहीं है, परंतु यह एक बहुत बड़े डाटा को क्या कर, कर सकता है, अमाउंट को, लार्ज अमाउंट को क्रिएट कर सकता है डाटा में, और उसका एक लॉजिकल डिसीजन ले लेता है, देता है। ठीक है, नेक्स्ट है what is means by a computer system. Computer system से क्या मतलब? तो actual the word computer means the computer system which is generally the combination of one or more input device, output device and a processing unit. तो एक्चुअली जो computer वर्ड है इसका, इसका मत, इसका मीन होता है computer सिस्टम का। ये क्या करता है, ये जनरली बहुत सारे एक या एक से अधिक पार्टों को, एक से अधिक पार्टों जैसे इनपुट डिवाइस, आउटपुट डिवाइस और प्रोसेसिंग यूनिट से मिलकर बना होता है। तो ये हमारा computer सिस्टम होता है। तो ये हमारे सभी क्या है, हमारे input device, output device combination रूप में हमारे क्या है, computer सिस्टम है। इनके द्वारा अगर इनकी एक में भी कोई कमी आई तो हमारा computer सिस्टम वर्क नहीं करेगा। सो, ये है ब्लॉक डायग्राम ऑफ computer. जब हम किसी भी डाटा को इनपुट करते हैं अपने computer में या अपने कीबोर्ड के द्वारा या माउस के द्वारा, तो क्या करते हैं, वो सबसे पहले सीपीयू में हमारे जाता है, वहाँ पे A L U C U होता है और फिर वो मेमोरी में स्टोर करता है, फिर हमें उसका आउटपुट प्रदान करता है। तो ये है ब्लॉक डायग्राम ऑफ computer. तो इसी अकॉर्डिंग हमारा जो सारा सिस्टम होता है computer का, इसी के अकॉर्डिंग चलता है।
तो सबसे पहले जानते हैं इनपुट डिवाइस क्या होता है। तो the device which is use to giving the instruction, inputting data on to the computer system, it is called input device. वह डिवाइस जो क्या करता है, computer को इंस्ट्रक्शन देता है, इनपुटिंग करता है computer को, computer सिस्टम को क्या करता है, इनपुट डिवाइस कहलाता है। वह वह डिवाइस जो computer को इंस्ट्रक्शन देता है, ठीक है, वो इनपुट डिवाइस कहलाता है। जैसे कि keyboard, mouse, scanner, camera, light pen, joystick, touch sensitive monitor etcetera are some example of input device. और ये सब क्या है, हमारे सारे इनपुट डिवाइस के एग्जाम्पल है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं, ये है हमारा माउस, ये है कीबोर्ड, ये है जॉयस्टिक, ये है हमारा स्कैनर। ये हमारे सभी इनपुट डिवाइस है। हम माउस के द्वारा अभी देख सकते हैं, हम अपने माउस के द्वारा इसको इंस्ट्रक्शन दे रहे हैं। और ये कीबोर्ड है जिसमें हम टाइपिंग करते हैं, ये है हमारा जॉयस्टिक जिसमें हम गेम खेलते हैं और इसमें हम कोई इमेज या पिक्चर वगैरह को स्कैन करते हैं डॉक्यूमेंट को। And then what is processing unit. Processing unit क्या होता है, तो इसे देखते हैं, ये है इंटेल का आई कोर प्रोसेस, इंटेल का ये आई कोर सेवन प्रोसेस है, ठीक है। तो processing device is the device which is use to processing the input data, prepare the result according accordingly produce the output. Hence you can say that processing device is control whole of computer system. Processing device processing device is the also known as a CPU. ठीक है, प्रोसेसिंग डिवाइस को हम सीपीयू के नाम से भी जानते हैं। तो प्रोसेसिंग डिवाइस क्या होता है, वह डिवाइस जो क्या करता है, अपने डाटा को इनपुट करता है, प्रिपेयर द रिजल्ट, और उसके अकॉर्डिंग उसका आउटपुट प्रदान करता है। ठीक है, कोई भी डाटा को इनपुट करता है और उसका आउटपुट प्रदान करता है उसको प्रोसेस करके, तो हमारा क्या करता है, प्रोसेसिंग डिवाइस कहलाता है। ठीक है, you can say that, आप देख सकते हैं the processing device control whole of computer. Processing device होता है ये पूरे computer क्या करता है, कंट्रोल करता है, पूरे computer सिस्टम को कंट्रोल करता है। Processing device also known as CPU. हम प्रोसेसिंग डिवाइस को सीपीयू के नाम से जानते हैं, जैसे कि central processing unit, this is full form of CPU. And then next output device. The device, what device which use to getting the output result for computer system called output device. वह डिवाइस जो क्या करता है, computer को आउटपुट प्रदान करता है, आउटपुट डिवाइस कहलाता है। जैसे कि monitor, printer, speaker etcetera are some example of input output device.
तो जैसे देख सकते हैं यहाँ पे ये मॉनिटर है, ठीक है, मॉनिटर है, ये हो गया हमारा प्रिंटर हो गया, ये हमारा स्पीकर हो गया। ये, ये सब क्या करते हैं, हमको आउटपुट प्रदान करते हैं। जैसे कि हमारा जो मॉनिटर होता है हमको डिस्प्ले प्रदान करता है, जो भी हम वर्क करते हैं जिस फ़ोन से या स्मार्टफोन से या, या PC से आप ये वीडियो देख रहे हैं, अभी क्या है हमारा एक जो इसका जो स्क्रीन है, डिस्प्ले है, ये एक आउटपुट डिवाइस है जो हमें एक आउटपुट प्रदान कर रहा है कि हम क्या कर रहे हैं अपने PC या स्मार्टफोन में। और ये प्रिंट, ये हमारा प्रिंटर है जिससे हम कोई भी अपने डाटा को यहाँ से प्रिंट करते हैं और ये हमारा वॉइस के रूप में हमारा ये आउटपुट प्रदान करता है। तो ये था हमारा First class computer fundamental का। तो अगली क्लास में हम पढ़ेंगे computer fundamental पार्ट टू। तो thank you for watching this video, please like, subscribe and share. Good luck.